नमस्कार दोस्तों, फिर से आपके अपने YouTube चैनल न्यू अपडेट में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आधार यूसीएल जो हमारी थी वो सही से लॉगिन नहीं हो पा रही थी। इसके साथ ही अगर लॉगिन हो भी जा रही थी तो अगर हम एड्रेस चेंज करते थे तो पिन कोड जब हम टाइप करते थे तो ऑटो पिन कोड सेलेक्ट नहीं हो पा रही थी। लेकिन दोस्तों अब नई वर्जन आ चुकी है, जिस वर्जन के बारे में हम आगे जानेंगे कौन सी ये नई वर्जन आई है। अभी तक अगर आपकी ओल्ड वर्जन है तो इस प्रकार की समस्याएँ आ सकती हैं। इसके लिए आपको करना क्या होगा, कैसे करना है, सारी बातें दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से आप कवर कर लेंगे। जैसा कि दोस्तों हमारी जो आधार यूसीएल की वर्जन चल रही थी, जो हम अभी तक यूज कर रहे थे, उसकी वर्जन जो थी वो दोस्तों ये रहा 3.3.4.2/103-2। ये वर्जन चल रही थी दोस्तों, जिसे आप हमारे कर्सर के पास देख पा रहे होंगे। लेकिन दोस्तों इसी वर्जन में प्रॉब्लम आ रही थी अपडेट होने के बाद, लेकिन फिर से इस वर्जन को अपडेट कर दिया गया है। अब जो वर्जन हो गई है दोस्तों वो हमारी तो ये रहा 103-3 हो गई है। तो चलिए इस वर्जन में क्या प्रॉब्लम आ रही है और किस प्रकार से इस वर्जन को हमें अपडेट करना है। अगर अभी तक आपकी सॉफ्टवेयर ऑटो अपडेट नहीं हुई है तो क्या करना है आपको और किस प्रकार से इस वर्जन में आप कन्वर्ट कर पाएंगे अपने आधार यूसीएल को, तो चलिए हम आगे जानेंगे। आधार यूसीएल की सॉफ्टवेयर में जो भी वर्जन अपडेट हुई है फ्रेंड, तो चलिए हम उसे ओपन करेंगे और जानेंगे ये कौन सी वर्जन अभी नई आई है। जैसा कि दोस्तों आप वर्जन देख पा रहे होंगे 103-3, ये नई वर्जन आ चुकी है और हमारी Aadhaar UCL auto update हो चुकी है। अगर आपकी सॉफ्टवेयर ऑटो अपडेट नहीं हुई है तो आपको करना क्या है, किसी भी प्रकार की छेड़छाड़ आपको नहीं करना है फ्रेंड। अगर आप करना भी चाह रहे हो तो क्या करें, सर्च के मेनू में चले जाएं और यहाँ पे आपको सर्विस टाइप कर देना है। जब आप सर्विस टाइप करेंगे तो इसे आप ओपन भी कर लेंगे। जैसे ही आप ओपन करेंगे तो इस प्रकार की डैशबोर्ड आपको नज़र आएगी। आप हमारे कर्सर के पास देख पा रहे होंगे Aadhaar OTA update client. इसी सॉफ्टवेयर को आप 5-5 मिनट के अंतराल में रीस्टार्ट करें एक दो बार और अपने पीसी को भी रीस्टार्ट कर दें। अगर आधार यूसीएल की सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं हुई तो ऑटो अपडेट हो जाएगी। इसके अलावा आप किसी भी प्रकार का छेड़छाड़ नहीं करेंगे अपने सॉफ्टवेयर के साथ। हो सकता है समय के साथ सबका ऑटो अपडेट हो जाए, तो किसी प्रकार की छेड़छाड़ करने की आवश्यकता नहीं है और 99% लोगों का तो ऑटो अपडेट हो ही चुका होगा। तो चलिए आगे हम लॉगिन करेंगे और देखेंगे किस प्रकार की डैशबोर्ड है और क्या चेंजेस की गई है इस सॉफ्टवेयर के अंदर। साथ ही ये भी जानेंगे दोस्तों लॉगिन होने में प्रॉब्लम आ रही है या फिर आसानी से लॉगिन हो जा रही है। तो इसके लिए हमें जीपीएस पहले स्टार्ट करके कनेक्ट करना होगा। जीपीएस हमारी फाइंड हो चुकी है, अब हम इसे सेव जीपीएस कर देंगे। इसके बाद हमें प्रोसेस में जाना होता है, फिर हम सिंक्रोनाइज ऑपरेटर डिटेल पे क्लिक करते हैं और फिर से हमें इसी ऑप्शन पे क्लिक करना होता है। हमारे मोबाइल पे ओटीपी जाएगी, उस ओटीपी को हमें वैलिडेट करना होता है।
लॉगिन भी अभी आसानी से हो जा रही है फ्रेंड। आगे का प्रोसेस तो आपको पता ही होगा कि क्या करना होता है हमें। इस वीडियो को बनाने का हमारा मेन मकसद यही था कि आधार यूसीएल की जो सॉफ्टवेयर है वो अपडेट हो चुकी है। इसकी जो अपडेट वर्जन जो अब आ चुकी है वो आप यहाँ पे हमारे कर्सर के पास देख पा रहे होंगे। इसके साथ ही डैशबोर्ड में किसी प्रकार की चेंज नहीं की गई है, लेकिन जब हम किसी कस्टमर का एड्रेस में पिन कोड डालेंगे तो कुछ नई पोस्ट ऑफिस का भी नाम आप देख पाएंगे जो पहले ऐड नहीं थे, या फिर जो भी पोस्ट ऑफिस का नाम गलत था तो उसे करेक्ट किया गया है शायद। तो इसे जब हम यूज करेंगे तो अच्छे से जान पाएंगे। अगर दोस्तों पुरानी वर्जन आपकी अभी तक अपडेट नहीं हुई है तो हो सकता है लॉगिन करने में प्रॉब्लम आए या फिर अदर कुछ प्रॉब्लम आए। तो दोस्तों आपको टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है, आप बस कंप्यूटर को ऑन कर दें और बीच-बीच में रीस्टार्ट करते रहें। आपकी आधार यूसीएल की जो सॉफ्टवेयर है वो ऑटो अपडेट हो जाएगी। आशा करता हूं दोस्तों सारी बातें आपके समझ में आ चुकी होगी आधार यूसीएल से रिलेटेड किस प्रकार से अपने सॉफ्टवेयर को आप अपडेट करेंगे। साथ ही जो नई अपडेट आई है वो भी आप जान चुके होंगे। वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.